Hello everyone, welcome to Exam Treasury. So आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं MA Sociology JNU का जो फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट आया था उसके मार्क्स के बारे में, और जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो सेकंड कट ऑफ लिस्ट का वेट कर रहे हैं तो आपको फिर पता चल जाएगा कि फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट में कितने तक जो है एडमिशन हुआ है, फिर आपके कितने चांस हो जाते हैं। सो MA Sociology का जो कोड है वो है SOCM, ठीक है। सो, यहाँ पे आपको पहला रैंक देखने को मिलता है और ये आपके मार्क्स देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पे जो ये मार्क्स हैं ये परसेंटेज के रूप में है। सो आउट ऑफ 300 आपने CUET के एग्जाम में जो भी स्कोर लाया है उसमें अगर आप एलिजिबल हैं डेप्रिवेशन पॉइंट के लिए तो डेप्रिवेशन पॉइंट ऐड हो जाता है और उसके बाद फिर फाइनली आपका जो है फाइनल मेरिट लिस्ट निकलती है। सो, इस बार तो एक चीज़ क्लियर हो गया है कि जो JNU का कट ऑफ गया है वो बहुत ही ज़्यादा हाई गया था MA Sociology का। उसके दो रीजन थे। एक तो अगर आप क्वेश्चन पेपर को देखिएगा तो क्वेश्चन बहुत ही इजी पूछे गए थे, और दूसरा रीजन ये है कि डेप्रिवेशन पॉइंट के कारण जैसे हर एक फीमेल कैंडिडेट को फाइव परसेंटेज पॉइंट्स मिलता है और यही कारण है कि बहुत सारे फीमेल कैंडिडेट का एडमिशन होता है। तो percentage point, five percentage point is equal to your fifteen marks, और फिफ्टीन मार्क्स बहुत ज़्यादा डिफरेंस ला देता है JNU के एडमिशन में। सो एसओसीएम में अगर हम लोग जनरल कैटेगरी की बात करते हैं तो इनफैक्ट आपका जो कट ऑफ गया था वो 97.66%। 97.66% का मतलब हो जाता है आप 97.66 को मल्टीप्लाई कर दीजिए 3 से, तो ये आपका रफली हो गया 293। सो जनरल कैटेगरी का फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट जो गया है वो है 293 मार्क्स पे। दूसरा है आपका शेड्यूल कास्ट, तो शेड्यूल कास्ट का गया 89.66, तो 89.66 मल्टीप्लाइड बाय 3 कर दीजिएगा तो आपका हो जाता है 269 मार्क्स, यानी आउट ऑफ 300। अब इसमें देखिए यही है कि CUET एग्जाम तो 300 का ही होता है, लेकिन बहुत सारे क्योंकि अब इसमें डेप्रिवेशन पॉइंट भी ऐड हो जाता है सो ये इन्फ्लेट हो जाता है। सो अगर आपके 269 मार्क्स, ये लास्ट कैंडिडेट का जो एडमिशन हुआ ये उनके मार्क्स हैं। वहीं अगर हम लोग बात करते हैं शेड्यूल ट्राइब का, तो शेड्यूल ट्राइब का एडमिशन हुआ है 271 मार्क्स पे, ठीक है, और नाइन्थ रैंक तक का एडमिशन हुआ है। नेक्स्ट है आपका पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट का 76.66, यानी आपका इन टर्म्स ऑफ अगर हम मार्क्स की बात करते हैं तो रफली 233 मार्क्स, ठीक है। फिर आ जाता है आपका ओबीसी कैंडिडेट, तो ओबीसी का भी 93% पे यानी 279 मार्क्स पे एडमिशन हुआ है। और लास्ट हो जाते हैं आपके ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट, तो ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट में 93.66 है, इसको मल्टीप्लाई बाय 3 कर दीजिए तो इसमें 279 में प्लस 2 कर दीजिए तो यानी 281 मार्क्स तक का जो है एडमिशन गया है।
सो, जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आप देख सकते हैं कि jnu में अगर आप एडमिशन का प्लान कर रहे हैं तो कितना ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। थोड़ा सा भी अगर आप मान लीजिए आपने क्वेश्चन को छोड़ दिया, आपने सॉल्व नहीं किया, तो फिर एडमिशन के चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं। फॉर एग्जांपल अगर कोई जनरल कैंडिडेट, कोई जनरल मेल कैंडिडेट है तो और कोई डेप्रिवेशन पॉइंट नहीं मिल रहा है, यानी अगर 293 स्कोर करने के लिए अगर आपके 75 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो 75 क्वेश्चन में अगर आप 73 भी सही कर रहे हैं, यानी अगर आपने दो छोड़ भी दिया तो आपका एडमिशन नहीं होगा, क्योंकि अगर आपने दो छोड़ दिया तो आपका टोटल मार्क्स जो हो सकता है 292 तक ही हो सकता है। तो आपने अगर दो छोड़ भी दिया, अगर आपने दो इनकरेक्ट कर दिया तब तो एक एक मार्क्स और हो जाएगा, तो आपका 290 मार्क्स तक ही हो पाएगा। तो थोड़ा सा मेल कैंडिडेट के लिए इस टाइप के जो प्रोविजंस होते हैं वहाँ पे डिफिकल्टी इंक्रीज हो जाती है। और इस बार भी हम लोगों ने देखा है कि बहुत सारे जो Sociology में एडमिशन हुए हैं, सिलेक्शन हुए हैं, तो मेल कैंडिडेट्स जो है in comparison to female candidates, female candidate का बहुत ज़्यादा सिलेक्शन हुआ है। और इनफैक्ट अगर आप CUET का जो टॉप स्कोर है उसको भी अगर आप देखते हैं, सो इस बार CUET में भी 290 तक का तो मार्क्स गया ही, हाईएस्ट मार्क्स आपके 290 है। तो ऑफकोर्स जो है मार्क्स अगर आप इसको कंपेयर करते हैं विद द कट ऑफ, तो इनफैक्ट कट ऑफ जो है हाईएस्ट स्कोर से भी गया है, और इसका एक ही रीजन है डेप्रिवेशन पॉइंट्स। और अगर आपका फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट में एडमिशन हो गया है तो ठीक है, सेकंड में चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं। एक बार हम लोग जो है लास्ट ईयर का सेकंड कट ऑफ लिस्ट जो आई थी उसमें किस कैटेगरी तक के एडमिशन हुए थे फर्स्ट में, फिर सेकंड में किस कैटेगरी तक का एडमिशन हुआ था, इन सब सारी चीज़ों को भी हम लोग एक बार कंपेयर करके आपको देख लेंगे कि हाँ सेकंड कट ऑफ लिस्ट में कितना चांसेस हो जाते हैं। इसके अलावा अगर अभी तो दिल्ली स्कूल ऑफ Economics जो है वहाँ पे आपका डिपार्टमेंट ऑफ Sociology है, वहाँ पे एडमिशन होना है। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने पौंडीचेरी में उनका नाम आ गया लेकिन उनका नाम jnu में भी है, तो वो लोग पौंडीचेरी भी छोड़ेंगे, हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी। तो, तो आपके जहाँ पे भी एडमिशन हो रहे हैं आप लोग एडमिशन ले लीजिए, ये नहीं कि हाँ वेट करना है। लेकिन हाँ, आपके मार्क्स एकदम ही ख़राब हैं कि कोई सेंट्रल यूनिवर्सिटी, अच्छी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन होगा ही नहीं, तो उस केस में फिर आप जो है और अगले साल के लिए अगर आपको एक साल का ब्रेक लेके अच्छे से प्रिपेयर करना है कि jnu ही आना है, तो आप अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। देखिए कि कहाँ गलती हुई है। अगर आपको ऑनलाइन क्लासेस चाहिए, study material, question bank, test series, तो आप 8448878849 पे कॉल या मैसेज कर सकते हैं। Will be sharing all the details. Online classes होती है, Study Material होती है, वो सब कुछ आपके साथ शेयर किया जाएगा। इसके साथ जो जो सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं, सक्सेसफुल कैंडिडेट हैं, उनका भी इंटरव्यू हम लोग लाएंगे, सो that आप अगर 2025 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको पता चल जाएगा कि क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, क्या किस फ्लो के साथ आपको प्रिपरेशन करनी है।
सो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे सो दैट जितने भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होते हैं वो सारा आपको मिलता रहे। So thank you and we wish you all the very best.